फ्रेंड्स, आज हम
शुभांशु बताएगा क्या?
BA part second sociology paper second में रीजनल डिस्पैरिटीज टॉपिक पे डिस्कशन करेंगे। पिछले वीडियो में इसी टॉपिक रीजनल डिस्पैरिटीज अर्थात क्षेत्रीय असमानताएँ का इंट्रोडक्शन पॉइंट पे परिचय के बारे में, इसके बारे में
बनाएगा क्या सेट वाइज एक सेट तो भी नहीं होगा उसमें।
कि भारत में उत्तरी भारत और दक्षिणी भारत दोनों की सांस्कृतिक
अब वो पाँच पता चला उसमें तीन चार सेट बनाते हैं।
विशेषताओं में काफ़ी अंतर है। वहाँ परिवार, विवाह, किनशिप, रिश्तेदारी आदि में किस प्रकार से अंतर है, इसके बारे में डिस्कशन किया था।
पहले
आज हम इसके सेकंड पॉइंट क्षेत्रवाद या रीजनलिज्म के बारे में डिस्कशन करेंगे। तो प्रसिद्ध समाजशास्त्री रजनी कोठारी के अनुसार नेताओं और भारत के सहानुभूति रखने वाले राजनीतिक पर्यवेक्षकों की आकांक्षाओं के बावजूद पुनर्गठन से भारत का राजनीतिक नक्शा अधिक सुसंगत हो गया और राष्ट्र की एकता को भी खास नुकसान नहीं पहुँचा, बल्कि इससे लाभ बस ये हुआ कि झगड़े का कारण दूर हुआ और राज्यों का कामकाज ऐसी भाषा में होना संभव हुआ जिसे जनसाधारण समझ सके। बल्कि बाद के अनुभव से तो ये कहा जा सकता है कि भाषा जोड़ने वाली शक्ति सिद्ध हुई। यदि इसमें कोई शंका की बात है तो यही कि उपभाषाओं और स्थानीय संस्कृतियों के आधार पर राज्यों के टुकड़े न हो जाए।
हाँ ठीक है।
देश की अखंडता एवं एकता के लिए सबसे बड़ा खतरा क्षेत्रवाद यानी रीजनलिज्म है की भावना है।
पाँच छः बार बनाऊँगा
क्षेत्रवाद की भावना के कारण ही देश का विभाजन हिंदुस्तान व पाकिस्तान के रूप में हुआ और आज़ादी के बाद भी इसी भावना के कारण देश के विभिन्न भागों से पृथक्करण की आवाज़ उठी।
मैं तो
क्षेत्रवाद की भावना ने राष्ट्र की भावना, भावात्मक एवं राजनीतिक एकता की छवि धूमिल कर दी और समय समय पर देश को तनाव एवं संघर्षों से जूझना पड़ा है। एक क्षेत्र के लोगों ने दूसरे क्षेत्र के लोगों के साथ उसी प्रकार का व्यवहार किया है जैसा कि दुश्मन राष्ट्र के प्रति किया जाता है।
क्या करेंगे
क्षेत्रवाद की भावना ने
हम्म?
राष्ट्रीयता की जड़ें खोखली कर दी और देश के सम्मुख अनेक आर्थिक एवं राजनीतिक संकट उत्पन्न कर दिए। एक क्षेत्र के लोगों ने भाषा, आर्थिक विकास एवं संकीर्ण राजनीतिक हेतुओं को लेकर आंदोलन छेड़े और क्षेत्रीयता की भावना को राष्ट्रीय भावना से भी ऊँचा स्थान दिया।
अरे अरे वो है जो पर्चा लपेटता है।
क्षेत्रवाद का
हम्म, तो उसको बोलते हैं
अर्थ क्या है और परिभाषा किस प्रकार दी जाती है इसकी? रीजनलिज्म मीनिंग एंड डेफिनेशन
और एक प्रांतीय होता है।
साधारण अर्थों में प्रांतवाद, क्षेत्रवाद और क्षेत्रीयता का पर्यायवाची शब्दों के रूप में प्रयोग किया जाता है, जिसका अर्थ है स्थानीयतावाद, पृथक्करणवाद पृथक्करणवाद और अलगाव। हेडविग हिंडर्स लिखते हैं कि क्षेत्रवाद एक क्षेत्र विशेष के व्यक्तियों के विशेष अनुराग तथा पक्षतापूर्ण धारणाओं से संबद्ध है। बोगार्डस की विचार है कि एक भौगोलिक क्षेत्र के साधनों का विकास इस प्रकार से हो जाए कि वहाँ के लोगों में सामूहिक हेतुओं, क्षेत्रीय लक्षणों एवं आदर्शों का विकास हो जाए तो उसे क्षेत्रवाद या क्षेत्रीयता कहेंगे। उनका विचार है कि क्षेत्रीयता में एक सांस्कृतिक समग्रता होती है। दूसरे शब्दों में एक क्षेत्र में एक जैसी संस्कृति पाई जाती है, उसका एक सांस्कृतिक इतिहास होता है। उसके निवासियों की भाषा, भावना, विचारों एवं व्यवहारों में समानता पाई जाती है। क्षेत्रीय संस्कृति राष्ट्रीय संस्कृति के ऊपर नहीं होती, जैसा कि मुखर्जी का विचार है, क्षेत्रीयता राष्ट्रीयता के अधीन होती है। संकुचित अर्थ में क्षेत्रवाद का तात्पर्य एक क्षेत्र के निवासियों द्वारा अपने आप को दूसरे क्षेत्रों के लोगों से श्रेष्ठ समझना है तथा अपने आर्थिक, राजनीतिक, सामाजिक और सांस्कृतिक हितों को सर्वोच्च प्राथमिकता देना है, अपनी भाषाओं को अन्य भाषाओं से श्रेष्ठ समझना है। दूसरे शब्द में क्षेत्रवाद या क्षेत्रीयता अन्य शब्दों में एक संपूर्ण राष्ट्र की तुलना में अपने ही क्षेत्र को श्रेष्ठ मानने एवं सभी क्षेत्रों में उसे प्राथमिकता देने की पक्षतापूर्ण भावना है।
जो भी
क्षेत्रीयता की विशेषताएँ क्या होती है? पहला, क्षेत्र के आधार पर प्रशासन का विवेकीकरण पाया जाता है। दूसरा, राष्ट्रीय एकता के लिए जब सभी इकाइयों पर एक ही राजनीतिक विचारधारा, भाषा, सांस्कृतिक प्रतिमान आदि थोपे जाते हैं।
तो भाई
जो प्रतिक्रिया स्वरूप सामाजिक सांस्कृतिक प्रति आंदोलन किया जाता है। संघात्मक संरचना में अधिकाधिक उप संस्कृतियाँ स्वायत्तता प्राप्त करने के लिए राजनीतिक प्रति आंदोलन करती है। इकाइयों में राजनीतिक आकांक्षाओं को प्राप्त करने के लिए पृथक्करण की प्रवृत्ति देखने को मिलती है। ऐसा करने के पीछे चार उद्देश्य हो सकते हैं। पहला, क्षेत्रीय संस्कृति को पुनर्जीवित करना और उप संस्कृति का निर्माण करना। दूसरा, प्रशासनिक और राजनीतिक जुए को उतार फेंकना। तीसरा, केंद्र व राज्य तथा क्षेत्र की दो या अधिक संस्कृतियों के बीच टकराव को दूर करना। और चौथा है, केंद्र व राज्यों या उप संस्कृतियों में आर्थिक व राजनीतिक संतुलन कायम करना। क्षेत्रवाद अब स्थानीय देशभक्ति तथा क्षेत्रीय श्रेष्ठता की भावना को बल देता है। एक क्षेत्र के लोगों में सांस्कृतिक समानताएँ पाई जाती है। उनके विचारों, आदर्शों, कला, धर्म, प्रथाओं रीति रिवाजों एवं भाषा में एकरूपता पाई जाती है। उनके सामाजिक, सांस्कृतिक, राजनीतिक एवं आर्थिक हित या समस्याएँ समान होती है। अतः वे एकता के सूत्र में बन जाते हैं तथा अपने क्षेत्र के प्रति उनमें प्रगाढ़ देशभक्ति की भावना होती है और कभी-कभी तो वे राष्ट्रीय हितों को भी तिलांजलि देकर क्षेत्रीय हितों की रक्षा करते हैं। यही नहीं, वे अपने क्षेत्र को अन्य क्षेत्रों एवं राष्ट्र से भी श्रेष्ठ समझने लगते हैं। परिणाम स्वरूप क्षेत्रीय तनाव एवं संघर्षों का जन्म होता है। क्षेत्रवाद एक सीखा हुआ व्यवहार है। ये एक क्षेत्रवाद की विशेषता है। प्रत्येक क्षेत्र की एक संस्कृति होती है जिसे यहाँ के निवासी सीखते हैं। ये उन्हें वंशानुक्रम में नहीं मिलती, इसलिए कहा जाता है क्षेत्रवाद एक सीखा हुआ व्यवहार है। नेक्स्ट है, संकीर्ण क्षेत्रवाद क्षेत्रीय स्वशासन एवं पृथक्करण को बल प्रदान करता है। जब लोगों में संकीर्ण क्षेत्रवाद पाया जाता है और वे अपने ही क्षेत्र को दूसरे क्षेत्रों से श्रेष्ठ समझते हैं, तो ऐसी स्थिति में वे क्षेत्रीय स्वशासन तथा केंद्र और राष्ट्र के पृथक होने की मांग करते हैं। नेक्स्ट है, क्षेत्रवाद संकीर्ण मनोवृत्ति का सूचक है। सामान्यतः क्षेत्रवाद संकीर्णता ही पैदा करता है, क्योंकि एक क्षेत्र के लोग अपनी भाषा, संस्कृति, आदर्श और सिद्धांतों को ही श्रेष्ठ एवं दूसरे क्षेत्रों की संस्कृति को हीन समझने लगते हैं। राष्ट्रभक्ति के स्थान पर क्षेत्रवाद में स्थानीय वफादारी को अधिक महत्व दिया जाता है।
ये हुआ क्षेत्रवाद की विशेषताएँ जो हमने अभी डिस्कस किया। लेकिन ये क्षेत्रवाद क्यों उत्पन्न होता है, कौन कौन से कारण हैं या कौन कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं जो क्षेत्रवाद के लिए उत्तरदायी हैं? तो इसमें पहला कारण है राजनीतिक कारक, पॉलिटिकल फैक्टर पॉलिटिकल फैक्टर। क्षेत्रवाद को जन्म देने में प्रमुख कारक केंद्र व राज्यों के तथा एक राज्य या राज्यों के तनावपूर्ण संबंध में है। तनावपूर्ण संबंध भी है। ये तनाव कई कारकों को लेकर उत्पन्न हुए, जैसे विभिन्न प्रोजेक्ट्स किस प्रांत में लागू की जाए, केंद्र से दी जाने वाली आर्थिक सहायता प्रांतों द्वारा अधिकाधिक खाद्यान्न प्राप्त करने की मांग, प्रांतों के सीमा निर्धारण, नदी पानी बंटवारे संबंधी आदि। नेक्स्ट आर्थिक कारक। क्षेत्रवाद की भावना को जन्म देने में आर्थिक कारकों ने भी योगदान दिया है। आर्थिक रूप से पिछड़े हुए क्षेत्रों ने अपने यहाँ उद्योग खोलने की मांग की। ऐसा करते समय वे भूल जाते हैं कि आर्थिक दृष्टि से वह उद्योग उस क्षेत्र में लाभदायक सिद्ध होगा या नहीं। जब प्रांतीय दबाव बढ़ जाता है तो उद्योग के आर्थिक दृष्टिकोण को त्यागना होता है। योजना बनाने वाले के सम्मुख भी जब एक समस्या आ जाती है। सामाजिक सांस्कृतिक कारक, क्षेत्रीयता या क्षेत्रवाद को जन्म देने में सामाजिक सांस्कृतिक कारकों का भी महत्वपूर्ण योगदान रहा है। भाषा, संस्कृति आदि की समस्याओं और क्षेत्रीय आधार पर बनी सेनाओं जैसे शिवसेना, लक्ष्य सेना एवं हिंदू सेना आदि ने भी क्षेत्रवाद को बढ़ावा दिया है। इन सेनाओं का उद्देश्य सामुदायिक समस्याओं को हल करना था। भारत की भौगोलिक परिस्थितियाँ इस प्रकार की है कि संपूर्ण भारत भौगोलिक दृष्टि से कई भागों में विभक्त हैं। इससे एक भौगोलिक क्षेत्र में एक प्रकार की संस्कृति ने जन्म लिया, जबकि दूसरों में दूसरी प्रकार की संस्कृति ने। सांस्कृतिक श्रेष्ठता के दावों को लेकर भी क्षेत्रवाद पनपा है। भौगोलिक कारक, भारत में क्षेत्रीयता को जन्म देने में भौगोलिक कारकों का भी एक बहुत महत्वपूर्ण योगदान रहा है। भारत को हम प्रमुख चार भौगोलिक क्षेत्रों में बांट सकते हैं। पहला उत्तरी पर्वतीय प्रदेश, दूसरा गंगा सिंधु का मैदान, तीसरा दक्षिण का पठार एवं चौथा समुद्र तटीय भाग। प्रत्येक की भौगोलिक विशेषताएँ मिट्टी, जंगल, भूभाग की आकृति तथा मौसम एक विशिष्ट प्रकार की है जो दूसरे भूभाग से नहीं मिलती।
भौगोलिक विभेद ने वहाँ के लोगों के सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक, सांस्कृतिक एवं सामूहिक जीवन को प्रभावित किया और एक विशिष्ट रूप प्रदान किया। यही कारण है कि एक क्षेत्र की भाषा, धर्म, निवास, व्यवस्था, प्रथाएँ, रीति रिवाज एवं आर्थिक हित दूसरे क्षेत्र से बिल्कुल भिन्न होते हैं। इसके परिणाम स्वरूप लोगों में क्षेत्रवाद की भावना का उत्पन्न होना स्वाभाविक है। नेक्स्ट है ऐतिहासिक कारक। भौगोलिक कारकों की बात ही ऐतिहासिक कारकों ने भी क्षेत्रीयता को जन्म दिया है। प्रत्येक क्षेत्र का अपना एक इतिहास रहा है। प्राचीन समय में अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग राजा राज करते थे। प्रत्येक सामंत का एक सीमा तक राज्य का विस्तार था। एक राजा अथवा सामंत के शासन के अधीन रहने वाले लोगों ने सांस्कृतिक, सामाजिक एकता एवं समानता पनपी है। संपूर्ण भारत कभी भी राजनीतिक दृष्टि से अंग्रेज़ों के काल एवं चंद्रगुप्त व अशोक के काल को छोड़कर एक शासन के अधीन नहीं रहा। इतिहास ने क्षेत्रीय भिन्नता विरासत में दी है जो आज तक समाप्त नहीं हुई। भाषावाद, क्षेत्रीय भावना को बढ़ावा देने में भाषा की समस्या ने भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। एक क्षेत्र के लोग एक भाषा का प्रयोग करते हैं, अपनी भाषा उसकी शब्दावली, शैली एवं साहित्य को लेकर ही भारत में अनेक बार दंगे हुए और आज भी ये समस्या ज्यों की त्यों है। तो ये क्षेत्रीयता के कारक हुए। लास्ट कारक है मनोवैज्ञानिक कारक। अपने क्षेत्र के प्रति मानसिक लगाव तथा उसकी उन्नति की भावना ने भी क्षेत्रीयता को जन्म दिया है। लेकिन ये भावना जब ईर्ष्या, द्वेष एवं संघर्ष का रूप ले लेती है तो राष्ट्रीय एकता को भी खतरा उत्पन्न हो जाता है। इसलिए क्षेत्रीयता राष्ट्र विकास में या राष्ट्र निर्माण में एक बाधक के रूप में है। Thank you.